नमस्कार। Psorinum homeopathy विधा में चिकित्सा पद्धति में बहुत ही मशहूर औषधि है, जहां पर सांस लेने की तकलीफ ओपन एयर में बढ़ जाती है, लेकिन जब कोई पेशेंट जो शीत लहरी से प्रभावित हुआ हो, सांस फूल रही हो, तो उसे आराम मिलता है, लाइंग डाउन पे लेट जाता है और आश्चर्य की बात कि दोनों हाथों को स्प्रेड करता है, keeping arms stretched far apart, जबकि खांसी और सर्दी और सांस फूलने में लेटने पे तकलीफ बढ़ती है, परंतु Psorinum एक ऐसी औषधि अकेली मात्र होम्योपैथी मटेरिया मेडिका में है जिसमें अस्थमा या ब्रीदिंग ट्रबल, डिस्निया तकलीफ लेटने से आराम होती है और दोनों हाथों को जब थोड़ा फैला देता है, दूर कर देता है, तो बोलता आह, अब मुझे बहुत अच्छा लगा। ये पिक्यूलियरिटी है Psorinum की। और बड़ी खास बात है, ये खांसी की तकलीफ शीतकालीन हर विंटर में लौट के आती है। प्रमाणिकता है इसकी मटेरिया मेडिका में। जो खांसी प्रतिवर्ष विंटर सीजन में लौटती हो वो Psorinum की तरफ इंगित करती है। और जहां चर्म रोग, त्वचा के रोग सप्रेस्ड हो गए हैं, खुजलियां दबा दी गई हैं औषधियों से, या exima को ऑइंटमेंट लगा के लोगों ने दबा दिया है, या क्रॉनिसिटी स्किन की दबा दी गई है, वहां पर चाहे लॉन्ग सीयर दबाया गया हो, यह हिस्ट्री हमेशा Psorinum की तरफ इंडिकेट करती है। मेरा व्यक्तिगत अनुभव है कि सोराइसिस तक की केसेस सिंगल डोज पे ठीक की गई। ये Psorinum है, लेकिन मॉडलिटी पे ध्यान देंगे कि लाइंग डाउन पे बेटर है और हाथों को फैलाता है। Sputa green निकले, yellow निकले, साल्टी हो। दूसरी बात है, खांसते खांसते लंबे समय तक तब जाके थोड़ा सा एक्सपेक्टोरेंट निकलता है। ये उसकी विशेषता है। ये स्ट्रिक्टली इंडिविजुअलाइजेशन की दवाई है और homeopathic की ये विशेषता में Psorinum वंडरफुल रिजल्ट्स देती है। धन्यवाद, नमस्कार।